मैं शिव सर एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel gain knowledge technical में। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, खास करके वैसे ट्रेनिज के लिए हैं जो आईटीआई की पढ़ाई कर रहे हैं या आईटीआई की पढ़ाई समाप्त कर लिए हैं। उनके नाम में, फादर्स नेम में, डेट ऑफ बर्थ में, ईमेल आईडी में, मोबाइल नंबर में अगर किसी प्रकार की त्रुटि है तो उस त्रुटि को हम कैसे दूर कर सकते हैं, इसके लिए क्या कर सकते हैं, इन सारी बातों को आज मैं आपके सामने रखूंगा और बताऊंगा कि किस प्रकार से आप लोग अपनी इस समस्या से निजात पा सकते हैं, इस समस्या का हल निकाल सकते हैं। तो चलिए आते हैं अपने टॉपिक पे, और अपने टॉपिक पे आने से पहले मैं एक बार फिर से आप लोगों से आग्रह करता हूं कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। <coughs> फ्रेंड्स, दूसरी बात यह है कि अगर आपने पूरा वीडियो नहीं देखा तो हो सकता है कि आपका समय और पैसा बर्बाद हो, इसलिए अपने समय और पैसे को बचाने के लिए पूरा वीडियो देखें, स्किप करके ना देखें, ताकि आप जो है पूरी जानकारी लें और पूरी जानकारी के आधार पे आप अपना जो आपका त्रुटि है उसमें आप करेक्शन कर सकें, सुधार कर सकें। तो फ्रेंड्स चलिए अपने टॉपिक पे आते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इसके लिए <coughs> N C V T M I S portal पे जाना होगा। आपको जो है गूगल में जा कर के या क्रोम में जा कर के आपको वहाँ टाइप करना है N C V T M I S. जब N C V T M I S आप पोर्टल खोलेंगे तो आपका पोर्टल देखिए कुछ इस तरह का खुलेगा। इस तरह का जब आप खुलेगा तो उसमें सबसे लास्ट का जो कॉलम देखिए जहां लोग कंप्लेंट लिखा हुआ है, मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूं। देखिए लोग कंप्लेंट लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आप आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ेंगे तो आपका आपके सामने इस तरह से ओपन होगा। यहाँ पे आ करके आपको अब आपको ये तय करना है कि आपका प्रॉब्लम मतलब है क्या। आपका अगर मार्कशीट में प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर है वो फिल करके एग्ज़ाम का सिस्टम, कौन सा सिस्टम से आपने एग्ज़ाम दिया है वो सिस्टम को फिल करके उसके बाद जो है सेमेस्टर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करके, अगर आप एनुअल हैं तो एनुअल करेंगे, अगर आपका सेमेस्टर है तो सेमेस्टर करके आप वहाँ पे सबमिट का यहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपके सामने जो है आपका जो मार्कशीट है उसमें आपको ये क्राइटेरिया पूछा जाएगा कि आपका रोल नंबर, एग्ज़ाम का सिस्टम क्या था, उसके बाद ईयर, तब आगे आपका ओपन होगा मार्कशीट इस तरह का जो आपका स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये मार्कशीट आपका ओपन होगा। आप इसमें देखिए क्या आपका त्रुटि है, उस त्रुटि को आप जो है देखने के बाद उसके बाद आप जो है जो इसमें त्रुटि है उसको आप यहाँ पे नोटिफाई करेंगे। उसके बाद ये देखिए आपको यहाँ पे खुला, इसमें ट्रेनी नेम, ग्रीवांसेस टाइप, मतलब किस तरह का आपका प्रॉब्लम है उसको अब आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। अब आपका जो मान ले कि आपका प्रोफाइल में गलत है तो यहाँ पे क्या करना होगा, ध्यान से सुनिए। अगर प्रोफाइल में आपका गलत है, मान लिया आपका नाम गलत है या डेट ऑफ बर्थ गलत है या फादर्स नेम गलत है या ईमेल आईडी गलत है या मोबाइल नंबर गलत है या आपका पिक्चर जो है, आपका जो तस्वीर है, आपका तस्वीर ना होकर के किसी और का तस्वीर वहाँ है, तो ये सारे प्रॉब्लम को आप यहाँ पे जा कर के दूर कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा, सबसे पहले देखिए मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ। ट्रेनी नेम में आपको अपना नाम डालना है। नाम डालते समय ये आप ध्यान रखिएगा कि जो एडमिट कार्ड में आपका नाम हो वही नाम आपको डालना है। ऐसा नहीं है कि आपका मान लीजिए कि करेक्ट नाम ये है और उसमें अंकित ये हो गया, तो आप करेक्ट नाम अगर डालिएगा तो आपका ओपन होगा ही, उसमें लेगा ही नहीं, क्योंकि उसमें पहले से ही गलत नाम आपका सबमिट है। तो ये आपको वहाँ पे ध्यान देना है। दूसरा रजिस्ट्रेशन नंबर, तो रजिस्ट्रेशन नंबर में ध्यान दीजिएगा कि जो आपका रोल नंबर होता है उसके पहले जो जीरो जीरो लगा होता है उस जीरो जीरो को आप हटा करके वहाँ पर स्मॉल are या फिर कैपिटल आर भी आप लिख सकते हैं के साथ बाकी के सारे डिजिट को आप उतार दीजिएगा। उसके बाद आपको ग्रीवेंसेस टाइप यहाँ सेलेक्ट करना है, किस तरह का आपका मार्कशीट में अगर प्रॉब्लम हो तो वहाँ पे मार्कशीट आप जो है सेलेक्ट करेंगे, और अगर आपका प्रोफाइल में प्रॉब्लम है तो आप प्रोफाइल को वहाँ सेलेक्ट करेंगे। अब जब आप सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट का बटन देखिए है, नेक्स्ट का बटन जब आप कीजिएगा तब आगे आपका जो है इस तरह का खुलेगा। <coughs> आगे ये उदाहरण के तौर पर देखिए डाला गया है कि ट्रेनी का नाम अपने देखिए किस तरह से डाला है, आप भी देख लीजिए। उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन नंबर जैसे देखिए डाल दिया गया है। उसके बाद प्रोफाइल रिलेटेड है तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया गया है। नेक्स्ट का बटन डालते ही आपके सामने जो है ये इस तरह का आपका ओपन होगा। देखिए जिसमें आपका ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर शो करेगा। इन केस मान लीजिए कि आपका ये ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर बंद हो गया या खो गया हो या चल नहीं रहा हो तो यहाँ पे आपका अपडेट का ऑप्शन है, आप यहाँ पे आकर के अपडेट कर सकते हैं। अपडेट जब कीजिएगा तो अभी जो करंट आपका चल रहा है वो करंट आप ईमेल आईडी डाल सकते हैं। अब अपडेट के लिए आपको जो है यहाँ पे आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको इसमें डालना होगा। जब ओटीपी आपका आ गया और डाल दिए तब देखिए अब आगे का जो है आपका यहाँ पे एडिट होकर के आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपका अपडेट हो गया। उसके बाद जैसे ही आप आगे बढ़िएगा, अब मान लीजिए कि आपका डेट ऑफ बर्थ गलत है, उसका वेरिफिकेशन होगा तो आप अपना डेट ऑफ बर्थ डालिए और वेरीफाई कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद देखिए आपका जब आप ये सब डाल दीजिएगा तो आपका शो करेगा trainee name, registration number, father's name, mother's name, ये सब आप मिलान कर लीजिए। उसके बाद आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, अगर इसमें कुछ अपडेट करना है तो यहाँ ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को अपडेट किया जा रहा है, तो यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन है, अपडेट में आप मारेंगे तब आपका आगे जो खुलेगा, इसमें आपको ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को जब आप सबमिट करेंगे, देखिए ओटीपी आया है, इस ओटीपी यहाँ सबमिट का बटन है, सबमिट जब आप करेंगे तब आपका जो है आपके सामने जो पेज ओपन होगा ये इस तरह का होगा। आप अपना नाम, registration number, grievances type, profile related select कर लेंगे। उसके बाद जो है तब आपके सामने ये प्रोफाइल खुलकर सामने आ जाएगा। देखिए ये प्रोफाइल खुला, इसी तरह का आपका प्रोफाइल ओपन होगा। उस प्रोफाइल में आप मिला लीजिएगा कि आपका जो है ट्रेनी नेम सही है कि नहीं, मदर्स नेम सही है कि नहीं, फादर्स नेम सही है कि नहीं। अब मान लीजिए जो प्रॉब्लम आपके साथ है, देखिए यहाँ लिखा गया है कि ग्रीवांसेस सब टाइप में आपको maximum of three grievance sub type can be selected. तीन तरह के आपको जो है सेलेक्ट करना है, father's name, mother's name, date of birth, trainee name. उसके बाद जो है आपको मोबाइल नंबर का ऑप्शन है। अगर मान लीजिए कि ये तीन में से कम से कम आपको तीन जो है प्रॉब्लम को सॉल्व करने का ऑप्शन यहाँ दिया गया है, तो जो जो मान लीजिए आपका फादर्स नेम गलत है तो आप फादर्स नंबर कलेक्ट जो है इसमें सेलेक्ट करेंगे, क्लिक कीजिएगा। मदर्स नेम गलत है तो मदर्स नेम में कीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ गलत है डेट ऑफ बर्थ में कीजिएगा। तो इस तरह से आपको सेलेक्ट करने के बाद जब आप आगे बढ़िएगा तो देखिए यहाँ पे दिखाया गया है कि कैसे सेलेक्ट किया गया। किसी का अगर फोटोग्राफ गलत है तो देखिए फोटोग्राफ का ये उदाहरण के तौर पर एग्जाम्पल पे देखिए इनका डेट ऑफ बर्थ गलत है और नाम गलत है और फोटोग्राफ गलत है, तो इसके लिए इन्होंने सेलेक्ट किया। तो आगे जा कर के इनको ऑप्शन मिलता है आपको देखिए कि यहाँ पे आपको जो है अपना नाम, जो आपका सही नाम है, है ना, वो आपको यहाँ पे टाइप करना है। आपका डेट ऑफ बर्थ जो है ये शो करता रहेगा। उसके बाद आपको अपना फ़ोटो यहाँ सेलेक्ट करना है, फ़ोटो आप अपना अपलोड करना होगा। उसके बाद एक डॉक्यूमेंट आपको जो है टेंथ या ट्वेल्थ का वो आपको अपलोड करना होगा, उसका मार्कशीट, वो भी पीडीएफ फॉर्म में। ये आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे जो आपका मार्कशीट अपलोड होगा वो पीडीएफ फॉर्म में होगा और ये आपको ये फोटोग्राफ जो है वो आपका जेपीजी में होगा, ये आपको ध्यान देना है। उसके बाद सबमिट ग्रीवांसेस कीजिएगा, तब आपको एक जो है देखिए ग्रीवांसेस आईडी मिलेगा, इसको आपको ध्यान रखना है। योर ग्रीवांसेस आईडी जितना है ना, इसको ध्यान में रखना है। और यहाँ पर देखिए click here to view status, आप यहाँ पे आकर के अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं कि जो मैंने डाला वो इसमें आया कि नहीं। तो उसमें आप जब आगे बढ़िएगा, आगे बढ़ने के बाद तो आपका इस तरह का पेज ओपन होगा, उसमें आपको दिखाई देगा कि आपको आपने जो डाला है वो सब सही है और सब इसमें ये आपने क्या सही डाला है वहाँ पे आप मिलान कर लेंगे। तो इस तरह से आप जो है आपने प्रोफाइल को, प्रोफाइल में जो कर, त्रुटि हो उसका आप करेक्शन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हमने आपको इसके बारे में बताया। अगर आपको कहीं कुछ त्रुटि नज़र आती हो या समझ में नहीं आया हो तो आप हमसे कमेंट्स बॉक्स में जुड़कर कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। ये वीडियो हमारा कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा। आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks.